Hey guys, welcome back. तो आज के वीडियो के अंदर क्विक update देखते हैं हम bitcoin के बारे में और साथ ही में भी एक्सचेंजेस को लेके जो news आ रही है एक के बाद एक, तो चल क्या रहा है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। And recently crypto India channel ने 150,000 सब्सक्राइबर्स, ढीठ सब्सक्राइबर्स कंप्लीट किए हैं, so thank you so much. And जैसा हमने आपको प्रॉमिस किया था कि आप लोगों के लिए गिव अवे रखेंगे अच्छा सा, तो वन लाख रुपीज़ का हम गिव अवे रख रहे हैं जिसके अंदर 20 विनर्स 5000 रुपीज़ ईच जो है यहाँ पर विन कर सकते हैं। और उसको गिव अवे को जीतने के लिए बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं। अगर आप ढीठ फॉलोअर हैं तो वो स्टेप्स आपके ऑलरेडी कंप्लीटेड होंगे, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप कर सकते हैं। तो वो जो स्टेप्स हैं आज के वीडियो के अंदर हम शेयर करेंगे। So thank you so much for supporting us from the start because it really means a lot. Thank you so much. तो चलिए चार्ट्स पे चलते हैं, चार्ट्स पे चल क्या रहा है। तो ओवरऑल अगर हम bitcoin का सिनेरियो देखेंगे, जो हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर चीज़ें कवर करी हैं उससे काफ़ी सिमिलर चल रहा है। अब ओवरऑल देखो मार्केट में चल क्या रहा है। अगर टी ए वाइज अगर हम देखते हैं तो price का जिस तरह से मूवमेंट है बहुत हद तक वो डाउन ट्रेंड में मूवमेंट है। जैसा अगर आप ये चार्ट देख सकते हो 1317 का जो चार्ट है उसी की तरह पूरा पैटर्न जो है यहाँ पर मूव कर रहा है जब से डंप हुई है, डेथ क्रॉस भी हो गया, मूविंग एवरेजेस भी ब्रेक हो गए। तो ये तो टीए पर्सपेक्टिव से बात हो गई। अब अगर फंडामेंटली बात करी जाए तो 2020 में बहुत सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर bitcoin के लिए और crypto स्पेस के लिए चेंज हो गई, जहाँ पर bitcoin को लेकर स्पेसिफिकली बहुत अलग-अलग तरीके की सर्विसेज जो हैं बाकी नेशंस में एक तरह से यहाँ पर इंट्रोड्यूस हुई, जहाँ पर वो पहले इस चीज़ को लेकर इतना क्लियर नहीं थे, लेकिन आज के डेट में आप देख सकते हैं यूएस के अंदर ओसीसी जो एक तरह से आरबीआई का इक्विवेलेंट हो गया, वो यहाँ पर बैंक के अंदर crypto की कस्टडी ऑफर कर रहा है, प्लस और भी एडिशनल चीज़ें यहाँ पर बड़ी-बड़ी फर्म्स इन्वेस्टमेंट कर रही हैं, पेपैल सर्विस ऑफर कर रही है। उसके बाद फिर अगर आप देखोगे बैंक्स यहाँ पर आज के डेट में सेविंग अकाउंट्स देंगे crypto के अंदर, ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म, तो बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं all over the world. India में उस लेवल में नहीं हो रहा। अगर सही में डेवलपमेंट और देखना एक्सेप्टेंस किस तरह की हो रही है बाहर की कंट्रीज़ में देखो, हर जगह पॉजिटिव चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं। तो अब यहाँ पर ओवरऑल हो ये रहा है कि bitcoin को लेकर जो एक्सेप्टेंस है ऑल ओवर द वर्ल्ड आ रही है, लेकिन अभी भी उस चीज़ को लेकर कोई प्रॉपर रेगुलेशन नहीं है। और अगर आप bitcoin को देखोगे जिस तरह से डिसेंट्रलाइज मैनर के अंदर वो चलता है, उसको रेगुलेट करना बहुत मुश्किल है। तो यहाँ पर अब हुआ ये है कि यहाँ पर जो कंट्रीज उनको किसी ना किसी तरह का तो रेगुलेशन लेके आना पड़ेगा ताकि वो बैड एक्टर्स गुड एक्टर्स को आइडेंटिफाई कर पाएँ। तो यहाँ पर जी ट्वेंटी नेशंस जो हैं उनके लिए एफ ए टी एफ ने यहाँ पर गाइडलाइंस दी, जहाँ पर उन्होंने ये चीज़ बोला कि bitcoin को ऐसे रेगुलेट करना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन बेस्ट वे हमारे पास तरीका ये है कि यहाँ पर जो सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस हैं जिस पे मोस्टली वॉल्यूम रहता है, अगर कोई भी बाइंग या सेलिंग करनी है तो उसको रेगुलेट कर सकते हैं, जिनको वी ए एस पी भी बोलते हैं, वर्चुअल एसेट सर्विस प्रोवाइडर्स, तो उनको हम रेगुलेट करेंगे। और वहाँ पर ऐसा होगा जैसे फॉर एग्जांपल मेरा अकाउंट किसी एक्सचेंज पे है तो मेरी पूरी डिटेल्स की मेरा के वाई सी क्या है, सारी चीज़ें, फिर मेरे कौन से वॉलेट है, मैंने किसी और वॉलेट पे सेंड किया तो वॉलेट कौन ओन करता है, मैं खुद करता हूँ कोई और करता है, इस तरह से एक्सचेंजेस को रूल्स जो है पूरे के पूरे फॉलो करने पड़ेंगे। जो मैंने प्रीवियसली ग्लोबल क्रैकडाउन ये एक वीडियो बनाया है, इसमें आप देख सकते हैं पूरी डिटेल में मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर रखा है। तो global crackdown crypto India search करोगे आपको ये वीडियो मिल जाएगा, इसको देखना सीखने को मिलेगा। तो उसी अकॉर्डिंग अब क्या है, यहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं वो इस प्रोसेस के अंदर है जहाँ पर वो अब इंप्लीमेंट कर रही हैं कि एक्सचेंजेस को देखा जाए पहले कैसे काम करते थे, पहले अनरेगुलेटेड मार्केट था तो किसी भी कंट्री में आप सर्विस दे सकते हो, लेकिन नॉर्मली कंट्रीज़ में होता क्या है, कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी चीज़ आप ऑफर करते हो तो वहाँ पर आपको प्रॉपर उस कंट्री के लाइसेंसेज लेने पड़ते हैं। crypto स्पेस में है नहीं क्योंकि कोई रेगुलेशन ही नहीं था। तो अब वो ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर है जहाँ पर हम अनरेगुलेटेड मार्केट से रेगुलेटेड मार्केट में आ रहे हैं और वहाँ पर जो ये कंट्रीज़ हैं वो यहाँ पर अब इन रूल्स को इंट्रोड्यूस करेंगे, जहाँ पर अब हर एक्सचेंजेस को बोलेंगे कि हमारे ये रूल्स हैं, इसके अकॉर्डिंग आप इसको फॉलो करो या फिर ये प्रॉपर लाइसेंसेज जो हैं आप उसको लो। तो यहाँ पर आप खुद समझो कि जब ऐसे इस तरह की चीज़ें होंगी जहाँ पर अनरेगुलेटेड मार्केट अब रेगुलेटेड मार्केट में कन्वर्ट होने के लिए जाएगा, तो वहाँ पर जो पूरा सिचुएशन है थोड़ी सी टर्बुलेंट यहाँ पर रहेगी, जो लॉन्ग टर्म के अंदर अच्छी रहेगी क्योंकि फिर क्लैरिटी मिल जाएगी कि एक्सचेंजेस को भी कैसे काम करना है, प्रोजेक्ट्स वगैरह लोग भी किस तरह से काम कर सकते हैं क्योंकि प्रॉपर लाइसेंसेज आ जाएंगे। लेकिन वो कन्वर्जन होने में डेफिनेटली अनरेगुलेटेड मार्केट से रेगुलेटेड मार्केट जाने में थोड़ा सा टर्बुलेंट ये टाइम रहेगा और ये चीज़ें जो हैं अभी आने वाले टाइम पे भी और हमको चलते हुए देखने को मिलेगी। जैसे आज ही अगर आपने देखा होगा इटली की तरफ से, हांगकांग की तरफ से, जर्मनी की तरफ से, और बहुत नेशंस हैं जो आए दिन कुछ ना कुछ स्टेटमेंट यहाँ पर Binance या बाकी एक्सचेंजेस को लेके देते रहते हैं। तो सा-, और साथ तो सारे एक्सचेंजेस के साथ ये होगा और वहाँ पर फिर उनको कहीं ना कहीं गवर्नमेंट्स के साथ काम करके जो प्रॉपर सर्विसेज हैं उसके लाइसेंसेज वगैरह यहाँ पर लेने पड़ेंगे। तो उसी अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे अब ये जो चीज़ हो रही है बड़ी चीज़ है, तो इसके कारण क्या रहेगा, मार्केट का थोड़ा सेंटिमेंट भी नीचे रहेगा जब तक ये प्रॉपर चीज़ें तरीके से नहीं हो जाती हैं। दूसरा टी ए वाइज भी अगर आप देखो तो वहाँ पर भी सारी चीज़ें डाउन ट्रेंड में है, तो वहाँ पर हमको क्या करना है, अब यहाँ पर ट्रेंड के अकॉर्डिंग चलना है। अब ट्रेंड के अकॉर्डिंग एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये है कि price का ओवरऑल जो मोमेंटम है वो तो यहाँ पर नीचे की तरफ है, लेकिन हमारे लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है जो bitcoin की price को रोक रहा है और सपोर्ट दे रहा है, वो यहाँ पर हमारा है फिफ्टी वीकली मूविंग एवरेज, जिसको आप करंटली देख सकते हो यहाँ पर एग्जैक्टली अभी हम उसको टेस्ट कर रहे हैं और ये है around thirty one thousand nine hundred dollars, जो थर्टी टू थाउजेंड मेरे ख्याल से हो जाएगा। तो अब इंपॉर्टेंट यहाँ पर है कि अगर bitcoin की price को थोड़ा सा भी डेड कैट बाउंस करना है, जैसे अगर आप देखोगे प्रीवियसली हमको यहाँ पर चार्ट्स में देखने को मिला था जब थर्टीन में आई थी price बाउंस हुई थी, सेवनटीन में भी, तो यही एरिया है जहाँ पर इसके ऊपर हमको वीकली कैंडल क्लोजिंग मिलनी चाहिए। तो यहाँ पर अब मंडे मॉर्निंग फाइव थर्टी नई कैंडल ओपन होगी वीक की, वहाँ पर इंपॉर्टेंट ये bitcoin की price thirty two thousand two hundred dollars के ऊपर हो, क्योंकि अगर वो नहीं हुआ, हम इस वीकली कैंडल क्लोजिंग के नीचे हुए, तो फिर यहाँ पर चीज़ें जो हैं थर्टीन सेवनटीन से डिफरेंट हो जाएंगी। इसका मतलब कि और नीचे डंप जल्दी देखने को मिल सकता है और प्रॉब्ली क्योंकि यहाँ पर चीज़ें डिफरेंट हो रही हैं रिकवरी भी हमको बहुत जल्दी देखने को मिल जाए। लेकिन उसके बारे में हम तब बात करेंगे जब यहाँ पर हमको जो वीकली कैंडल क्लोजिंग है वो देखने को मिल जाए। लेकिन अगर आप ट्रेडर हो, trend is your friend, trend के अकॉर्डिंग ट्रेड करो। मार्केट ऊपर जा रहा है अब ट्रेंड में, लॉन्ग करके आराम से पैसे कमाओ, डाउन ट्रेंड में शॉर्ट करके पैसे यहाँ पर कमाओ, लेकिन सेंसिबल तरीके से। इन दी एंड करना क्या है, btc बढ़ाने हमको, तो उसी चीज़ पे फोकस करो। बाकी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, अक्यूमुलेट करते रहो करेक्शन पे every month dollar cost average करके, एंड तीन से चार साल का पर्सपेक्टिव आप लेके चलो, because crypto is here to stay, it will be here. ये शॉर्ट टर्म वॉलेटिलिटी आएगी, प्रॉब्लम आएगी, जिस तरह से चीज़ें बताई हैं, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो वॉलेटिलिटी के चक्कर में मत पड़ो, ट्रेडर हो तो वॉलेटिलिटी का फ़ायदा उठाओ और अपना पोर्टफोलियो जो है उसको यहाँ पर आप बढ़ाओ। तो ओवरऑल ये update है यहाँ पर bitcoin को लेके। बाकी लेट्स सी यहाँ पर जो थर्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर्स का एरिया है वहाँ पर क्या हमको वीकली कैंडल क्लोजिंग देखने को मिलती है कि नहीं देखने को मिलती है। आपकी क्या व्यू पॉइंट्स है उसके बारे में आप ज़रूर बताना। बाकी अब नेक्स्ट मूव ऑन हम करते हैं यहाँ पर गिव अवे के ऊपर, यहाँ पर hundred and fifty thousand ढीठ फॉलो, सो ऑसम यार, थैंक यू सो मच। उसको हमने यहाँ पर क्रॉस कर लिया एंड उसके अकॉर्डिंग करंटली अगर हम देखेंगे तो मैंने गिव अवे यहाँ पर प्लान कर लिया है जो अराउंड यहाँ पर वन लाख रुपीज़ का होगा, जिसके अंदर ट्वेंटी विनर्स यहाँ पर फाइव थाउजेंड रुपीज़ ईच जो है वो विन करेंगे। तो इस पोस्ट में अगर आप जाओगे इसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर सारे मैंने स्टेप्स बता रखे हैं। सिंपल चीज़ आपको करनी है कि आपको चैनल के ऊपर सब्सक्राइब करना है एंड उसके बाद हमारे जो Twitter हैंडल्स हैं वहाँ पर आपको फॉलो करना है। सबसे पहला Twitter हैंडल जो है यहाँ पर है crypto India, उसका लिंक आपको इसी पोस्ट के नीचे यहाँ पर दिख जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर crypto आईडी जो मेरा पर्सनल है, तो यहाँ पर मैं अपने मन से कुछ भी crypto से बाहर भी और ऐसे रैंडमली बहुत सारी चीज़ें लिखता रहता हूँ, तो आप यहाँ पर आके फॉलो कर सकते हो। तो ये चीज़ करनी है, सब्सक्राइब करना है, इन दोनों Twitter हैंडल को फॉलो करना है और साथ ही में यहाँ पर जब आप crypto India के Twitter पर जाओगे यहाँ पर आपको ये पोस्ट मिलेगा, इस पोस्ट को आपको लाइक करना है और रिट्वीट करना है। साथ में चाहो तो अपने थ्री फ्रेंड्स को भी टैग कर सकते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है। काफ़ी लोग बोल रहे थे मेरे फ्रेंड ही नहीं है Twitter पे, तो कोई बात नहीं, तो उस रूल को हमने हटा दिया। लाइक और रिट्वीट कर दोगे तो उससे भी इट इज़ कूल. बाकी थ्री फ्रेंड्स को अगर ट्रैक करते हो, लाइक और रीट्वीट कर दोगे तो उससे भी काम चल जाएगा। बाकी थ्री फ्रेंड्स को टैग करोगे तो ट्वीट को और ज़्यादा यहाँ पर रीच मिल जाएगी। तो ये यहाँ पर हो गए सिंपल स्टेप्स गिव अवे के। बाकी ये पोस्ट का जो लिंक है आपको नीचे मिल जाएगा, जिसमें सारे ये लिंक्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, तो इसके अकॉर्डिंग आप जो है उसको फॉलो करके सारी चीज़ें कर सकते हो। तो गाइज आज के वीडियो में ओवरऑल यही updates. बाकी आपके क्या व्यू पॉइंट है यहाँ पर bitcoin को लेके और ओवरऑल ये जो ग्लोबल क्रैकडाउन चल रहा है एफ वाली जो मैंने चीज़ बात करी है उसके बारे में आपका क्या सोचना है, उसके बारे में आप भी व्यू पॉइंट जो है कमेंट्स में डाल के बताना। और बाकी इस गिव अवे में डेफिनेटली पार्टिसिपेट करिए। मेरी तरफ से एक छोटा सा थैंक यू है आप लोगों के लिए जिस तरह से आपने सपोर्ट किया है, थैंक यू सो मच. बाकी अगर आप btc के बारे में रेगुलर updates और ऑल्ट कॉइन्स के बारे में update चाहते हैं तो हमारी Telegram वाली हवेली में आके ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ पर भी रेगुलर updates मैं देता रहूँगा यहाँ पर क्या चल रहा है btc के साथ और बाकी ऑल्ट्स के साथ। बाकी Twitter पे तो आ ही जाना गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए, आके हाई भी बोल देना वहाँ पर। तो आज के लिए गाइस इतना ही, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, bye bye.